हेलो दोस्तो वेलकम टू टेकर स्टूडियो मैं अजहर साब लेकर इंस्टाग्राम पर वेरिफाइड बैज को लेकर के ज्यादा तर लोग ये सोचते हैं कि हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट पर ज्यादा फ्लोवर्स होंगे तो हमें जल्दी वेरिफाइड बैज मिल जाएगा हमारा अकाउंट जल्दी वेरिफाइड हो जाएगा लेकिन इसमें सच्चाई बिल्कुल भी नहीं है ऐसा बिल्कुल भी नहीं है अगर किसी के अकाउंट पर दस फ्लोवर्स पर वेरिफाइड बैज नहीं मिल सकता है और अ दस flower count वाले को verified badge मिल सकता है और 1 million वाले को नहीं मिल सकता है। जी हाँ, Instagram ने इस बारे में साफ साफ कहा है कि flower count बिल्कुल भी माइने नहीं रखता verified badge के लिए, यानि कि flower count का कोई लेना देना verified badge से नहीं है, चाहे 10 flowers है, 20 flowers है या फिर 5 million flowers है, verified badge का criteria इंस्टाग्राम पे एकदम और इस बारे में साफ किया है Instagram के head ने, आप खुद सुन लीजिए उन्हीं की जबानी की Instagram पर verified badge के लिए जो followers की condition है, वो क्या है। और इसको ले करके मैं आपको कुछ example भी आगे दिखाऊंगा, लेकिन इससे पहले आप Instagram के head को इस बारे में सुनिए। अजलुजश हो त 가능 setup इसको की ओआ हो हैजब कहले बा मrouई की भीजिए घाग स्क्राणता जाव थजश लेकिते में सुनिक कि हैंस उनलुजश, इससां गलीजश κα क्वागे ने भ्लीजश के लिए क्वाई ऋवित बारे में सिन सहन मेंक्या प्सेंतित। तो यह आपने सुना इंस्टाग्राम के हैड को जो साफ साफ यह कह रहे हैं कि वेरिफाइड बैज के लिए फ्लोवर्स कॉंट की जरुवत बिल्कुल भी नहीं है यानि कि फ्लोवर्स कॉंट बिल्कुल भी कोई माइने नहीं रखता लेकिन हाँ जो पॉपलर परसन है जो नोटेबल है जो पेमस है उनको वेरिफाइड करने के लिए हमें आर्टिकल लिंक्स चाहिए होगे क्रेडिबल मीडिया हाउसेज की कवरेज चाहिए होगे ठीक है तो अगर हम लिंक्स प्रोवाइड करते हैं भले ही फ्लोवर्स के कॉंट कम है फिर भी अकॉंट पर वेरिफिकेशन बैज मिल सकता है लेकिन अगर अकॉंट पर बहुत ज्यादा फ्लोवर्स हैं मिलियन मिलिय पर अगर हमारे को ले करके कोई कवरेज नहीं है कोई आर्टिकल नहीं है कोई मीडिया हाउसेज ने कवरेज नहीं किया तो फिर हमें वेरिफाइड बैज नहीं मिल सकता है इसका एक्जामपल मैं अपने लैप्टोफ स्क्रीन पर अब चल करके दिखाता हूं तो यह देखी राइड बैज को ले करके एक अलग से ब्लॉग लिखा गया है 2 सेप्टेमबर 2021 को अन्डेस्टेंडिंग वेरिफिकेशन आउन इंस्टाग्राम अब इसमें नीच आएंगे ना तो देखें इसमें जो लास्ट वाला बुलेट पॉइंट है वो ये है कि योर अकाउंट मस्ट रिपर्जेंट आव वेल लौन हाइली सर्जड फो परसन ब्रैंड और इंटिटी वी वेरिफाई अकाउंट्स देट आर फीचर्ड इन मल्टीपल नीउज सोर्सेज वी डॉंट कंसीडर पेड प्रमोशन अक्रोस इंस्टाग्राम एंड फेस्बुक यह है आदम मुसेरी जो इंस्टाग्राम के हेड है और इन ही का वीडियो आपने शुरू में देखा था जिसमें यह कहते हुए दिख रहे हैं कि इंस्टाग्राम पर फोलोवर्स काउंट कोई माइन ही नहीं रखता वेरिफाईड बैज के लिए अब मैं आपको कुछ अकाउंट्स दिखाता हूँ एक्जाम्पल के तोड़ पा तो आप यह अकाउंट देखिए यह है सोफिया ओफिसियर ठीक है सोफिया का अकाउंट है टोटल पोस्ट है 7.99 फोलोवर्स है 5.5 मिलिया यानि कि 50 लाग से भी ज्यादा फोलोवर्स है लेक लेकिन अकाउंट पर वरिफाइड बैज मिला हुआ है यानि का अकाउंट वरिफाइड है फरक दोनों में यह है कि यह नोटेबल परसन नहीं है पब्लिक फिगर इन्हों ने ज़रूर मेंशन किया है लेकिन हो सकता है कि इनको लेकर के कोई मीडिया कवरेज ना रहा हो इनक क्रियेटर है न्यूज एंकर है फ्लोवर्स भले ही कम है लेकिन इनके अकाउंट पर वरिफाइड बैज मिल गया है क्योंकि यह एक नोटेबल जर्नलिस्ट है एक फेमस जर्नलिस्ट है न्यूज परसनालिटी है इसलिए कम फ्लोवर्स और कम पोस्ट के बावजूद इनके पर verified badge मिल गया है वहीं सोफिया के case में आप देख रहे हैं तो post भी बहुत जादा है followers count भी बहुत जादा है लेकिन बावजूद इसके इनके account पर verified badge नहीं मिला यहाँ पे भी साफ होता है कि followers count कोई माइने नहीं रखता Instagram account पर verified badge के लिए बलके जिस accounting कितने coverage media houses में है या फिर क्या media houses का कोई करमी है news anchor है journalist है या क्या है उसके हिसाब से Instagram account पर verified badge मिलते हैं तो अगर कोई यह सोचता है कि ज़्यादा से ज़्यादा followers बढ़ाने का मतलब कि हमारे account पर verified badge जल्द मिल जाएगा तो यह बिल्कुल भी सच नहीं है इस गुमान में बिल्कुल भी ना रहें कि ज़्यादा followers बढ़ा लेंगे तो हमारा account verified हो जाएगा आपने example देखा Sophia का 5.5 million यानि कि 50 लाग से भी ज़्यादा followers रहने के बावाजूद उनका account पर verified badge नहीं लेकिन 1168 followers वाला account पर verified badge है इससे ये पता चलता है कि media coverage एक credible media houses का link article ये सारा कुछ help करता है एक Instagram account को verify करने के लिए या उस पर verified badge मिनने के लिए तो अगर आप में से किसी को लेकर के भी media houses में अच्छी खासे coverage है अच्छा खासा credible media houses ने आपको लेकर के coverage किया है article लिखा है news वगरा चलाया है तो फिर आप apply कर सकते हैं आपके account पर followers कोई माइनी नहीं रखता आप followers को मत देखिए आप देखिए कि आपको लेकर के कितने coverage हुए हैं कितने credible media houses ने आपको cover किया है किया है तो आप link provide करे apply करे setting में जा करके देन आपका account review के बाद definitely verified badge मिल जाएगा तो बस यही कुछ था आज के इस वीडियो में कि Instagram account पर verified badge के लिए apply करने का सही तरीका बिलकुल सही तरीका यही है कि सबसे पहले आप चेक करें कि आप कितने notable हैं कितना आपको ले करके coverage है इससे जादा कुछ करने के ज़रूरत नहीं है followers, account पर विलकुल भी ध्यान ना दो तो चलिए आज तक लित नहीं इस वीडियो से related कोई query हो तो आप हमें comment box में लिक करके ज़रूर बताएं वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक करें ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर करें और इसी तरह की वीडियो के लिए हमारे चैनल टेकर स्टूडियो को सब्स्राइब करें